हेलो दोस्तों, आज के फैशन में एक ड्रेस बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रही है, जिसे हम बोलते हैं फ्रॉक सूट, जिसे हम प्लाजो, पैंट, लेगी के साथ पहन सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम उसकी सिलाई के बारे में सीखेंगे। जेकर आपने इसकी कटाई की वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आप सभी दोस्तों का मेरे चैनल न्यू Fashion Hut में स्वागत है। सबसे पहले हम चोली की सिलाई करेंगे। चोली के दो पार्ट है, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट। बैक पार्ट पे हमने गले की कटाई की है और प्लेट डालनी है। बैक पार्ट को साइड पे रख लेते हैं और फ्रंट पार्ट पे हम बाजारू गले की सिलाई करेंगे। हमने आधा करके प्रेस की सतह से इसे बिठा लिया है इस तरीके से और टुक लगा लिया है ऊपर आधे करके। उसके बाद गले की पेस्टिंग ऐसे आपने कर लेनी है। साइड साइड पे इसको फोल्ड कर लेना है। सबसे पहले हम आगे पार्ट का गला तैयार करेंगे। जो हमने साइड साइड पे फोल्ड किया है, हम उस पे पैर पैर के मार्जिन पे सिलाई लगा लेनी है, ताकि हमारा कोई भी जो है कपड़ा है वो बाहर ना दिखे और इसकी फिनिशिंग में कोई फ़र्क ना आए। सुई की सहायता से या किसी भी चीज़ की सहायता से आपने इसको पेस्टिंग के साथ साथ फोल्ड कर कर सारे गले की सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद हम आगे के पार्ट को उठाएंगे। उसके बाद जो हमने गला तैयार किया है उसका हमने आधा कर लेना है आपस में फोल्ड करके। चौकी सहायता से हम एक मार्क लगा लेंगे आधे पर, जहाँ पे हमारा हाफ होगा। दोनों साइड पे आपने मार्क लगा लेना है। ये मार्क सिलाई के समय आपकी सहायता करेगा। और ऊपर भी हमने आधा कर कर एक टुक लगा लिया है। दोनों टुक को आपस में मिलाकर और जो नीचे मार्क लगाया है उसको प्रेस की जो पान पाई है हमने उसके साथ मिला लेना है। उसके बाद आपने पेस्टिंग के साथ साथ सिलाई लगानी है। पेस्टिंग के ऊपर नहीं आनी चाहिए और गले को बार बार सेट करते जाना है। ऊपर हमारा गला ना निकले, जो हमने मार्क लगाया है वो मार्क हमारे सही आए, ताई गले की जो है सिलाई सही होगी। जेकर गला ऊपर नीचे हो गया तो वो कानों में आ जाएगा। ऐसे आपने धीरे धीरे कर कर पेस्टिंग के साथ साथ सारे गले की सिलाई लगा लेनी है।
सिलाई लगाने के बाद हम इसकी कटाई करेंगे। कटाई आपने पैर पैर का मार्जिन छोड़कर वैसे ही गलाई के साथ इसकी कटाई कर देनी है। धीरे धीरे ऐसे आपने सारे गले की कटाई कर देनी है। दोस्तों, वीडियो आपको बढ़िया लगिया हो तो आप लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। कटाई करने के बाद गलाई पे हम छोटे छोटे टुक लगाएंगे ताकि इसे फोल्ड करते समय कोई दिक्कत ना आए और बढ़िया तरीके से फोल्ड हो। ऐसे आपने टुक लगा लेने हैं। उसके बाद हम गले को उल्टा लेंगे और आप नाखून की सहायता से या प्रेस की सहायता से आपने इसे अच्छे तरीके से बैठा लेना है। अब देखिए हमारे गले की फिनिशिंग फ्रंट साइड और बैक साइड पे कितनी बढ़िया आई है। बैक साइड पे हमने इसकी तुरपाई कर देनी है। फ्रंट पार्ट हमारा पूरा रेडी हो गया है। इसके बाद हम बैक पार्ट की सिलाई करेंगे। सबसे पहले हमने जो प्लेट के मार्क लगाए हैं हम उसकी सिलाई करेंगे। इस तरीके से हमने इसको पकड़ लेना है। ऊपर हमने इसकी रेव तिरछी सिलाई स्टार्ट करेंगे और जो सिलाई का एंड करना है वो हमने इसका तिरछा बंद नहीं करना है, इसको खुला ही बंद कर देना है। ये हमने एक प्लेट की सिलाई लगा ली है। इसी तरीके से हम दूसरे प्लेट की सिलाई भी लगाएंगे। दूसरे प्लेट की सिलाई भी दोस्तों हमने तिरछी स्टार्ट करके और एंड पे हमने इसको भी खुला छोड़ देना है, सिलाई को तिरछा बंद नहीं करना है। दोनों प्लेटों की सिलाई कंप्लीट हो गई है। इसके बाद हम इसे प्रेस की सहायता से अच्छे तरीके से बिठा सकते हैं। अब हम दोस्तों बैक साइड जो हमारा गला है वो तैयार करेंगे। ये हमने गला अपने हाथों से ही तैयार करना है, रेडीमेड गले के यूज़ नहीं करना। इसके लिए मैंने रेव पट्टी ली है, तकरीबन एक सवा एक इंच चौड़ाई है इसकी, और इसको गले के साथ अटैच करके पट्टी को ऊपर वाला रॉन्ग साइड होनी चाहिए। पैर पैर के मार्जिन से सिलाई स्टार्ट करनी है और सिलाई लगाते समय हमने किसी भी कपड़े को खींचना नहीं है। गलाई के समय हमने थोड़ा थोड़ा कपड़ा करके धीरे धीरे सिलाई लगानी है और किसी भी कपड़े को हमने खींचना नहीं है। दोस्तों, ऐसे ही आपने सारी पट्टी को गले के साथ अटैच कर लेना है। दोस्तों, अब हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। इसके बाद गले को आसानी से फोल्ड करने के लिए हम जहाँ पे हमारी गुलाई है वहाँ पे हम छोटे-छोटे टुक लगाएंगे ताकि इसको फोल्ड करने में किसी प्रकार की कोई मुश्किल ना आए। आप जहाँ पर इसकी गलाई है वहाँ पर आपने छोटे-छोटे टुक लगा लेनी है। टुक लगाने के बाद ऐसी पट्टी वाली जो हमारी आपने सिलाई लगाई है उसको ऊपर करके और पट्टी वाली साइड पे मार्जिन को हमने फोल्ड कर देना है और इसके किनारे के ऊपर सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। ये हमारी जो पट्टी हम इसके बाद जो फोल्ड करेंगे उसके ऊपर तरपाई करनी है। ये आसानी से फोल्ड हो जाए इसलिए हम इसके ऊपर ये एक सिलाई लगा रहे हैं। सिलाई लगाने के बाद बैक पार्ट के साथ हम आगे का जो हमारा फ्रंट पार्ट है उसको अटैच करेंगे। सीधा पासा ऊपर करके हमने इसको बिछा लेना है और फ्रंट पार्ट को दोनों जो हमारी सिलाई आई है उसके साथ अटैच कर लेना है। दोनों सिलाइयों को मिला लेना है और उसके ऊपर फोल्ड करके एक बार फिर फोल्ड करना है कपड़े को। ऐसे ही हमने दोनों सिलाइयाँ बराबर करके कपड़े को बराबर कर लेना है और पैर पैर के मार्जिन पे हम इसकी सिलाई लगा लेंगे। दोनों पट्टियों को फोल्ड करके इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। इसी तरीके से हम दूसरी गले को इसके साथ अटैच करेंगे। पहला गला साथ लगाकर उसके बाद पट्टी को फोल्ड करना है और उसके बाद एक बार फिर फोल्ड करना है। फिर हम इसके ऊपर पैर पैर के मार्जिन की सिलाई लगा देनी है। अब हम इसको सीधा करके देखेंगे कि जो हमारा हमने बैक पार्ट से फ्रंट पार्ट जोड़ा है ठीक जुड़ गया है कि नहीं। ये देखिए हमारा बढ़िया इसके साथ अटैच हो गया है। कोई भी कपड़ा हमारा एक साइड पे कम और ज़्यादा नहीं हुआ है। इसके बाद जो हमने बैक पार्ट गला हमारा तैयार किया था उसको एक बार फोल्ड कर कर जो हमारी सिलाई है उसको बढ़ाकर धीरे धीरे सिंपल सा फोल्ड करना है। ये हमने पट्टी बना लेनी है, कोई ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। इस सिलाई को बाद में हमने उखाड़ देना है, क्योंकि सिलाई के साथ हमने इसकी तुरपाई करनी है। बारी साइड पे जो हमारी पट्टी है वो नहीं दिखनी चाहिए। इस तरीके से आपने इसको फोल्ड करना है। ऐसी आपने सारी पट्टी की सिलाई लगा देनी है। बैक पार्ट का गला जो हमारा था अब कंप्लीट हो गया है। सिलाई के सेकंड पार्ट में हम bell Sleeves बनाना सीखेंगे, इसको चोली के साथ अटैच करना सीखेंगे और चोली के जो नीचे वाला पार्ट है विद प्लेट के साथ बनाना सीखेंगे। अगले पार्ट में हम फ्रॉक की सिलाई कंप्लीट करेंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और प्लेलिस्ट में भी इसके सारे पार्ट मिल जाएंगे। Thank you for watching my video.